सब्सक्राइब कीजिए NANDASANA HARDIK चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को, उससे आपको सबसे पहले मेरी न्यूज़ मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, तो अभी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं separator के बारे में। अभी अगले वीडियो में मैंने बताया था separator क्यों यूज़ में लिया जाता है, फिर भी आपको यहाँ पे वापस डिटेल्स में बता देता हूँ separator क्यों यूज़ में लिया जाता है। अब हम जब यहाँ पे दो प्लेट, एक पॉजिटिव प्लेट मान लो, ये यहाँ पे एक पॉजिटिव प्लेट है, ये होगी पॉजिटिव प्लेट और ये होगी अपनी एक यहाँ पे नेगेटिव प्लेट, ठीक है, ये दो प्लेट होगी। इन दोनों प्लेटों के बीच में यहाँ पे एक जो रबर या फिर लकड़ी की मदद से या कांच का जो भी यहाँ पे लगाया जाता है, जो भी मटेरियल का बना के, ये दोनों को, ये पॉजिटिव और नेगेटिव को अलग करता है, separate करता है, इसलिए यहाँ पे उसको separator कहा जाता है, वो यहाँ पे लगाया जाता है। अब ये separator की खास एक बात बता देता हूँ। separator है ना जो ये अपना एक छोटा पॉजिटिव, ये छोटा नेगेटिव, और यहाँ पे बड़ा दिखाता हूँ ताकि हमें समझ में आए, ये separator है, उसका यहाँ पे बड़ा व्यू करके दिखाता हूँ। तो ये जो separator होता है ना, उसके अंदर यहाँ पे छोटे-छोटे होल्स होते हैं। ये होल्स इसलिए होते हैं दोस्तों ताकि यहाँ पे जो भी अंदर केमिकल प्रोसेस होगी तो उसकी मदद से यहाँ पे जो केमिकल प्रोसेस के आयन होंगे, चार्ज होगा पॉजिटिव नेगेटिव, वो इस होल की मदद से positive to negative, negative to positive आ सके और उसकी मदद से यहाँ पे कंटिन्यूअस हमारी केमिकल प्रोसेस आगे बढ़ सके। इसलिए यहाँ पे छोटे-छोटे होल रखे जाते हैं कि होल की मदद से यहाँ पे केमिकल जो रिएक्शन होने वाला है वो यहाँ से आगे पीछे हो सके। प्लस में इस separator को यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेट के बीच में रखा जाता है ताकि वो पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेट है वो शॉर्ट ना हो जाए और यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस का काम करता है ये separator. दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल NANDASANA HARDIK को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और भी separator के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर दीजिए। अब हम इसके बाद हम बात करने वाले हैं सेल कवर के बारे में।